अस्सलाम वालेकुम सब लोगों को। लेट्स सी आप लोग uh, को मेरी आवाज़ अगर आ रही है, आप लोग देख सकते हैं तो कोई मैसेज कर दें ताकि मुझे समझ आ जाए कि it's going live right now. हाँ, I can see a lot of people watching me right now. अस्सलाम वालेकुम सब लोगों को। uh, दुनिया के जितने कोई भी हिस्से में हैं अभी मौजूद और मेरा वीडियो मैसेज देख रहे हैं। बहुत दिनों के बाद आप लोगों से बात हो रही है, बहुत सारे दिनों के बाद। एक्चुअली uh, इसका रीज़न ये है कि मेरा दिल नहीं चाहता, अब मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं वीडियोस बनाऊं, मेरा दिल नहीं चाहता। uh, मैं लिखती तो ज़रूर हूँ, शेयरिंग भी करती हूँ, आप लोग बहुत सराहते भी हैं, बहुत मैसेजेस मुझे भेजते हैं कि आप लोगों को मेरी जो बातें हैं वो सच्ची नज़र आती हैं तो आप लोग देखते हैं। कुछ लोगों को मुझसे इख्तलाफ होता है, वो जवाब कमेंट्स में जवाब भी देते हैं। आ, मैं कभी कभी उनका जवाब दे देती हूँ, हंसी मजाक में भी देती हूँ, कभी नाराज़गी में भी देती हूँ। तो मैं अभी कमेंट्स हटा रही हूँ क्योंकि यहाँ पर आपको पता है कि जब वीडियो मैसेज बनाओ तो बहुत अजीब अजीब कमेंट्स आते हैं और इन कमेंट्स को तो मैं बहुत सालों से बर्दाश्त करती रही हूँ, लेकिन मुझे जो सराहने वाले लोग हैं मैं उनकी तरफ देखती हूँ। मुझे इससे कोई मतलब नहीं है कि वो उनका जहन कैसा चल रहा है और वो क्या सोचते हैं मेरे वीडियो मैसेज के बाद। आज वीडियो मैसेज इसलिए भी बनाया है मैंने कि कहते हैं ना वो जो एक दुख है एज ए पैट्रियाटिक पाकिस्तानी, जो आप लोगों को भी हो रहा होगा, दुनिया के किसी कोने में भी आप बैठे होंगे और आप आज ये सोच रहे होंगे कि हम सब खड़े होते हैं पाकिस्तान के लिए, हम सब पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठाते हैं, हम अपने को वाकई वो पैट्रियाटिक पाकिस्तानी समझते हैं और हम गलत को गलत कहते हैं और सही को सही कहते हैं। कभी कभी कोताहियाँ हो जाती हैं कि हम किसी गलत को पहले हम सही कह रहे होते हैं, लेकिन हमारे कॉन्शियस में हम ये रियलाइज़ कर रहे होते हैं कि ये जो बात है ये शायद ऐसा ना हो या वैसा हो। काफ़ी दफ़ा मेरे साथ भी होता है कि मैं पोस्ट डालती हूँ, उसके बाद जब मुझे लोग आगे से मैसेज करते हैं कि नहीं ऐसी थी या वैसी थी, तो मैं उसमें कोई बुराई नहीं समझती कि मैं उसको डिलीट कर दूँ और मैं माजरत भी कर दूँ उन लोगों से।
तो let's get into the point that Arshad Sharif साहब का जो कत्ल हुआ है और जिसको पेश किया गया है, उसके जितने हम कहते हैं ना पढ़ रहे हैं, उतना हमें रियलाइज़ हो रहा है कि it was a purely कहते हैं ना, बहुत बहुत प्लान के साथ एक मर्डर था। उनका पाकिस्तान से क्यों जाना, जबकि दूसरे एंकर्स मौजूद हैं और वो भी फाइट कर रहे हैं? लोग ये सवाल करते हैं और ये सवाल का जवाब मेरे पास तो ये होता है कि arshad sharif साहब अपनी कहते ना, अपनी लाइफ के लिए नहीं परेशान थे। वो परेशान भी नहीं थे क्योंकि वो बाहर गए थे किसी रीज़न से। मैं ये समझती हूँ वो बाहर गए थे काफ़ी कुछ रीज़न से, कुछ ऐसी चीज़ें इकट्ठा करने के लिए जो उनको मिल जाती और वो हम तक पहुंच जाती। तो जब इस तरह का कोई मर्डर होता है ना, जिसको हाई प्रोफाइल मर्डर्स कहते हैं, तो उसके पीछे जो हम सोच रहे होते हैं ना, वो नहीं हो रहा होता। मतलब हम अगर किसी पे ब्लेम कर रहे होते हैं कि इसने मारा है, इसने मारा है, इसने मारा है, एक्चुअली में उसने नहीं मारा होता। एक्चुअली में किसी ऐसे ने मारा होता है जो उसका बेनिफिशरी होता है। अगर आप इस चीज को समझते हैं, मानते हैं, तो फिर वो उन चीजों को सोचें कि बेनिफिशरी कौन है। मैं आपको कुछ नाम लेती हूँ जो ऐसे हाई प्रोफाइल मर्डर्स हुए हैं, शायद मैं उनमें से कोई नाम मिस कर दूं। अगर मैंने कोई नाम मिस कर दिया तो आप लोग ज़रूर मुझे उसका याद दहानी करना, क्योंकि मैं वो लिस्ट बना रही हूँ। मैंने वो ट्वीट भी की है, मैं नाम पढ़ती हूँ, सुनते रहें। लियाकत अली खान, ज़ियाउल हक, मुर्तज़ा भुट्टो, बेनज़ीर, अजीम अहमद तारिक, हकीम सईद, डॉक्टर इमरान फारूक, अली रज़ा आब्दी, अमजद साबरी, आमिर लियाकत एंड now arshad sharif. और बीच में शायद बहुत सारे नाम मुझसे मिस भी हो गए होंगे, क्योंकि हम इंसान हैं और हमसे कहते हैं ना, इतना तसलसल के साथ ये हो रहा है, ये ये मर्डर्स हो रहे हैं और टारगेट किया जा रहा है ऐसे लोगों को जिनको लोग चाहते हैं, जिनको लोग सराहते हैं या उनसे अगले इख्तलाफ भी करते हैं, तो उनको ये नहीं उनके लिए दुआएं मांगते कि उनका कत्ल हो जाए या वो मर जाएं, ऐसा नहीं करते। जो पॉपुलर होता है, जिसके अंदर पॉपुलैरिटी होती है और वो सच भी बोल रहा होता है कहीं कहीं, तो उसको टारगेट करना वो इजी टारगेट भी हो जाता है कभी कभी। arshad sharif साहब को यहाँ से भिजवाना, फिर उनका कीनिया में मौजूद होना, वो भी एक क्वेश्चनेबल बात है। जब मैंने वो ट्वीट करा तो मेरा वो वायरल हो गया ट्वीट, जिसमें मैंने ये जिक्र किया है कि वो जो एक डॉक्यूमेंट्री रिलीज होने वाली है और उसका एक ट्रेलर आप लोगों ने सबने देखा। पीटीआई वालों ने कहा कि वो नेटफ्लिक्स पे चल रहा है, नेटफ्लिक्स ने उसको डिनाई किया, लेकिन वो ट्रेलर को एकदम से आ, बड़ी पजीराई मिली और लोगों ने देखना शुरू करा और उस देखते देखते उसमें जो एक कीनियन इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने मुझे अप्रोच किया आफ्टर my tweet. मैं आगे और नहीं बताना चाहूँगी, लेकिन arshad sharif की वाइफ जो हैं वो आ, मैं उनको अच्छी तरह जानती हूँ और वो ये जो मैं अभी बात बता रही हूँ वो इस पे ज़रूर बात करेंगी जब वो थोड़ी सी इस काबिल होंगी कि वो बात कर सकें। जवेरिया जो उनकी सेकंड वाइफ हैं। तो आ, बहुत सारी चीज़ें, अब ये जो इनका मर्डर हुआ, इससे मुझे पता है आप लोगों को कि सबसे ज़्यादा कौन याद आया इस मर्डर के हो, हो जब हुआ है। और मुझे मुझे न्यूज़ मिली है पाकिस्तान के वन एक बज के फिफ्टी फोर मिनट पे। हम लोग एक ग्रुप में हैं, वहाँ पर एक arshad sharif साहब के दोस्त हैं, लेकिन उन्होंने नाम नहीं लिखा। उन्होंने लिखा कि एक मर्डर हुआ है और मैं नाम नहीं बताऊंगा because family को अभी पता नहीं है। मैं उनसे बहुत दफ़ा पूछती रही जब ये डिस्क्लोज हो गया कि किसका मर्डर हुआ है, क्योंकि बहुत घंटों के बाद पता चला कि किसका मर्डर हुआ है। मैं उनसे पूछती रही कि आपको किसने बताया, किसने बताया। उन्होंने मुझे नहीं बताया, आज तक नहीं बताया कि उनको ये न्यूज़ कहाँ से मिली थी। और उन्होंने हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे ये पोस्ट की एक बज के फिफ्टी फोर मिनट पे। मेरे पास स्क्रीनशॉट्स भी हैं उनके। आ, वो नहीं बताना चाह रहे वो अलग बात है, बट फैमिली को भी नहीं पता, मीडिया को भी नहीं पता, और भी किसी को नहीं पता, बट उनको पता है।
शायद वो कभी इतनी हिम्मत करें लाइफ में कि वो कभी बता दें। तो मैं कह रही थी कि जो मुझे याद आया ना, वो याद आया अली आब्दी का मर्डर, और मुझे बहुत शिद्दत से याद आया वो वो मेरा भाई अली आब्दी जिसको कत्ल कर दिया गया उसके घर के बाहर, और वो केस आज तक सॉल्व नहीं हुआ। मैं जब उनके अफसोस के लिए गई थी उनके अब्बा के पास, तो उनके अब्बा ने मुझे बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड की, वो मेरे पास हैं। उनके अब्बा ने ये तक बताया कि वो किसको समझते हैं कि उन्होंने मिल के मर्डर कराया है मेरे बेटे का, वो मेरे पास हैं। आ, उनका भाई अमेरिका में रहते हैं, उन्होंने भी मुझे बताया। मैं शौक थी उस वक्त, मैं शौक थी कि आप कैसे ये कह सकते हैं। तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो मुझसे share की वो उन्होंने आगे भी share की हुई हैं, ये बात नहीं है वो सिर्फ मेरे पास है। मेरे पास share करने का मकसद ये था कि मैं उस पर आवाज़ बार बार उठाऊं और उस चुप ना रहूं, और मैं उठाती रही हूँ, लेकिन मैं सिर्फ इस वजह से उस उन, उनका नाम नहीं लिया लोगों का, क्योंकि आपको भी पता है कि अगर किसी का नाम ले लेते हैं तो फिर उनके साथ क्या होता है। अम, मुझे थ्रेट्स अमेरिका में भी थी और मैंने यहाँ पर पुलिस रिकॉर्ड भी आ, मतलब जाके रिपोर्ट भी की थी। तो कहने का मकसद ये है कि हम हम लोग जो पैट्रियोटिक पाकिस्तानी हैं वो अब क्या सोच रहे हैं पाकिस्तान में रहते हुए, जो लोग पाकिस्तान में हैं वो क्या सोच रहे हैं, वो क्या सोच रहे हैं कि हमारी जो नस्लें हैं, हमारी जो फ्यूचर है बच्चों का, वो वो इस तरह से क्या चल सकता है? क्या इस तरह आ, हम जो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे के साथ खड़े हैं वो उनके कोई भी महफूज नहीं है, कोई भी महफूज नहीं है। और arshad sharif को जो कत्ल किया गया उसके जो पॉइंट्स हैं वो इतने आ, कहते हैं ना, it was so सिली जो उन्होंने बयानात दिए है केनियन गवर्नमेंट ने। पहले तो उन्होंने कहा कि वो लोग भाग, एक गाड़ी थी जिसका नंबर प्लेट हम चेक कर रहे थे, वो एक बच्चे को किडनैप कर रही थी, बच्चा मिल गया था। अच्छा, अब उनसे कोई ये सवाल पूछे कि अगर आप बच्चे को ढूंढ रहे थे, रिकवर कर रहे थे बच्चे को, तो क्या आप अगर वो गाड़ी में फर्ज करें, वो समझ रहे हैं कि उस गाड़ी में है वो बच्चा, तो क्या आप अंधाधुंध फायरिंग करेंगे?
आप अंधाधुंध फायरिंग करेंगे तो नहीं, अंधाधुंध तो कोई भी फायरिंग नहीं करता, वो तो गाड़ी के टायर्स पे मारता है। तो आपने अंधाधुंध फायरिंग, और जो तस्वीर मैंने देखी है अरशद साहब की, वो गन शॉट जो है वो क्लोज, वेरी क्लोज रेंज से मारा गया है। वो ऐसी रेंज से नहीं मारा गया कि वो पीछे से आया है और वो आगे से निकला है। वो वो क्लोज रेंज का है। वो वो किसी भी आप डॉक्टर से पूछ सकते हैं या आपको कोई भी बता सकता है। अब कहते हैं ना कि वो तो चले गए, लेकिन साथ वो क्या मैसेज डाल के चले गए सारे मीडिया को कि तुम्हारे साथ भी ये हो सकता है। सो वो बोलो जो तुम्हें बोला बुलवाया जाता है, वो मत बोलो जिस पे तुम्हें मना किया जाता है। So you know what I mean, आप लोगों को मालूम है मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। और यही मैसेज मेरा बहुत uh, uh, बस एक बात सिर्फ जो आखिरी बात मैं कहूँगी कि बेनिफिशरी कौन है, कौन है बेनिफिशरी इनको कत्ल करने का। मैं किसी पे उंगली नहीं उठाना चाहती, जाहिर सी बात है ये इस तरह के जो मर्डर्स होते हैं बहुत हाई प्रोफाइल होते हैं। आपने लियाकत अली ख़ान की जब मैंने बात की तो वो उनको, उनका जब मर्डर जो था उसको पकड़ा गया था और उसको भी मार दिया गया था। ज़ियाउल हक का जहाज़ फ़िज़ा में उड़ गया, आज तक नहीं पता चला। बेनज़ीर को कत्ल किया, सारे दुनिया जहान के इन्वेस्टिगेटर्स आए, नहीं पता चला। हकीम सईद का भी लोग बस कयास आराइयाँ करते रहे कि उसने मारा, उसने मारा, उसने मारा। तो मैं आपको सीधी बात बताऊं कि ऐसे मर्डर्स जो होते हैं वो कभी भी सॉल्व नहीं होते, चाहे वो दुनिया के किसी भी हिस्से में हो, वो कभी सॉल्व नहीं होते। आ, बस मैं इतना ही बोलूँगी। आज दिल बहुत गमज़दा भी हुआ हुआ था, मेरा दिल बहुत चाह रहा था कि मैं आप लोगों से बात करूं और यही दुआ करूं कि आप लोग जहाँ रहें अल्लाह ताला आप लोगों को प्रोटेक्ट रखे। हम इतने आगे चले जाते हैं पॉलिटिक्स में कि हम हम पीछे मुड़ के दूसरे को देख ही नहीं रहे होते कि वो डूब रहा है और हम एंड में हमें क्या मिलता है। हम लोग पॉलिटिकल कहते हैं ना नफ़रतों में इतने इतने पड़ पड़ गए हैं कि हमें अपना सगा जो है उससे भी हमें नफ़रत हो जाती है कभी भी कभी पॉलिटिक्स पे बात करते हुए। तो बस मेरा मैसेज अगर अच्छा लगा है, कुछ समझ आई है इस बात की, तो ज़रूर फॉरवर्ड करें। I would really appreciate that. Thank.